हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो SwiftChat ऐप है इसको डाउनलोड कैसे करें और डाउनलोड करने के बाद जो परख साप्ताहिक अभ्यास है उसको शुरू कैसे करें। तो सबसे पहले आपके पास जो वन नंबर में SwiftChat ऐप का जो लिंक है उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक किया हमने तो क्लिक करते ही यहाँ पर आपको डाउनलोड करने के लिए कहेगा, देन इंस्टॉल करने के लिए। तो मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ। तो इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि ये 12 एम बी, अभी इसमें ये देखो ओपन आ गया, ओपन पे क्लिक किया, सिक्योरिटी चेक किया और सिक्योरिटी नीचे देखो ओपन लिखा हुआ है, ओपन पे मैं क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर सबसे पहले पूछता है कि आपको लैंग्वेज कौन सा चूज़ करना है, तो इंग्लिश दिख रहा है ना, इंग्लिश पे क्लिक करेंगे। <clears throat> तो अगर हिंदी चाहिए तो आप हिंदी पे क्लिक करें, हिंदी पे क्लिक करेंगे और फिर नीचे कंफर्म आ रहा है ना ब्लू में, उस पर क्लिक करें। अब आगे बढ़े पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर देना है, ठीक है। तो मोबाइल नंबर डालेंगे यहाँ पर। जैसे ही आप मोबाइल नंबर डालेंगे और राइट पे क्लिक करेंगे तो ये ओटीपी भेजेगा हमारे इस नंबर पे। तो मैंने ये क्लिक कर दिया इस पर, ठीक है। अब अगर आपका जो मोबाइल है और जो नंबर आपने डाला है वो सेम है, मतलब आपके इसी मोबाइल पे अगर वो नंबर है तो ऑटोमेटिकली वो ओटीपी खुद ब खुद ले लेगा। अब आपको यहाँ पर अपना नाम डालना है, जैसे <clears throat> जैसे मैंने डालते हूँ, ये राजू सिंह डाल रहा हूँ मैं, ये राजू सिंह डालना है, मैं कोई भी रैंडमली नाम अभी के लिए डाल दे रहा हूँ। आगे बढ़े पे क्लिक करेंगे। <clears throat> अब यहाँ पर आपको चुनना है, तो क्योंकि आप उत्तराखंड में हैं तो राज्य चुने पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे जाएंगे, सबसे नीचे वेस्ट बंगाल, उसके नीचे उत्तराखंड पे क्लिक करेंगे। फिर शहर चुनना है, तो मैं इसमें चेक कर चुका हूँ, इसमें शहर सबसे नीचे आपका उधम सिंह नगर लिखा है, उस पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़े पे क्लिक करेंगे। ठीक हो गया। अब आगे बढ़ गए आप। अब यहाँ पर शुरू करें पे क्लिक करेंगे, अगला पे क्लिक करेंगे, अगला पे क्लिक करेंगे, अगला पे क्लिक करेंगे और समझ के पे क्लिक करेंगे। तो इस तरीके से आपने ये इंस्टॉल कर लिया है अपने मोबाइल पर, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, वापस अपने उसी मैसेज पे फिर से जाएंगे, जो आपको मैसेज स्कूल से भेजा गया है उससे फिर से जाएंगे आप। तो फिर से हम गए, तो अब यहाँ देखें, अब आते हैं सेकंड नंबर पे लिखा है ना, परख साप्ताहिक अभ्यास शुरू करें और प्रदर्शन अनुसार भेजी गई वीडियो सामग्री, पाठ्य सामग्री अवश्य देखें। तो सबसे पहले लिंक जो है इस पे क्लिक करेंगे आप, लिंक पे क्लिक करें।
क्लिक तो कर दिया। अब ये देखें ये क्या गया, आप आपके पास यहाँ परख चैटबॉट आ गया, ठीक है। तो क्या करना है इसमें, सबसे पहले आपको अपनी तरफ से हाई लिखना है, ठीक है, हाई लिखना है, हाई लिख दिया। अब यहाँ कहता है कि विद्यार्थी अपना पूरा नाम टाइप करें, ठीक है। तो जो भी आपका नाम है वो आप टाइप करेंगे। तो मैं तो क्योंकि राजू सिंह के नाम से टाइप कर रहा हूँ तो मैं ये टाइप कर दिया, ठीक है। आप अपना नाम, कृपया विद्यार्थी के स्कूल का स्कूल कोड भेजें। अब आपके स्कूल का स्कूल कोड क्या है वो आपको आपके टीचर बता देंगे, ठीक है। <clears throat> वो आपको आपके ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो भी आपका स्कूल का यूडाइस कोड है अपने टीचर से, अपने टीचर से पूछें तो उसी अनुसार यहाँ पर आप भरें। तो सही, बिल्कुल सही कोड डालना है, गलत डालोगे तो एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो मैंने डाल दिया, ठीक है। जैसे ही आप अपने यूडाइस कोड डालेंगे तो तुरंत क्या होगा, आपके पास आपका स्कूल कोड, आपके स्कूल का नाम, गदरपुर जिला। तो बच्चों मैंने यहाँ पर आप ही के स्कूल का जीआईसी दिनेशपुर का डाल दिया है, तो देखें आपके स्कूल की पूरी डिटेल्स यहाँ पर आ जाएंगी, ठीक है। अब इसमें दो ऑप्शन बोल रहा है, एक है स्कूल विवरण सही है, नीचे स्कूल कोड फिर से भेजें, तो स्कूल विवरण तो सही है। तो अब आप क्या करें, स्कूल विवरण सही है पे क्लिक करें, कर दिया। अब यहाँ पर क्या है कि आपको आपकी क्लास चुननी है। अगर आप नाइन्थ क्लास के हैं तो नाइन्थ क्लास में क्लिक करेंगे, टेंथ क्लास के हैं तो टेंथ क्लास में क्लिक करेंगे। मैं नाइन्थ में क्लिक कर देता हूँ अभी के लिए। <clears throat> ये क्लिक कर दिया। जैसे ही मैंने नाइन्थ पे क्लिक कर दिया तो अब आप देखें <clears throat> यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, अब से विद्यार्थी यहाँ पर हर सप्ताह खेल खेल में अभ्यास कर पाएंगे और शिक्षक उन्हें बेहतर सहयोग कर पाएंगे। अभ्यास शुरू करने के लिए किसी एक विद्यार्थी को चुनें, आप एक से अधिक विद्यार्थी को भी जोड़ सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर राजू सिंह के नाम से, राजू सिंह के नाम से अगर आप क्लिक करते हैं तो अब आपके लिए यह अभ्यास शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पर अभ्यास देखें आप, सोशल साइंस क्या लिखा है, सप्ताह सत्तर का अभ्यास शुरू करते हैं। अब ये सप्ताह सत्तर दे रखा है, उसका अभ्यास शुरू करते हैं। आपसे एक एक करके दस प्रश्न पूछे जाएंगे, उत्तर देने के लिए केवल विकल्प पे ही क्लिक करना होगा। अभ्यास शुरू करना चाहते हैं? हाँ बिल्कुल करना चाहते हैं। अब यहाँ पर आपको ये पहला पहला प्रश्न दे रखा है, संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग का अर्थ क्या है। जो भी इसमें से सही ऑप्शन आपको लगता है उसको क्लिक करेंगे। अगर आप गलत भी लिखते हैं तो वो सही उत्तर आपको बता देंगे। जैसे मैंने ये क्लिक किया तो मैंने ये क्लिक कर दिया <clears throat> तो परिणामों के विचार किए बिना अलका अपनी, अब जैसे ये मैंने अपनी तरफ से एक प्रश्न का उत्तर यहाँ पर किया, दूसरा प्रश्न है, दूसरे प्रश्न में ये उत्तर कर दिया, ठीक है। आप अपनी तरफ से यहाँ पर आप ऑप्शन पे क्लिक करते जाएं, जैसे मैं आपको यहाँ करके दिखा रहा हूँ। अभी मैं पढ़ नहीं रहा हूँ, अभी तो अपने हिसाब से मैं करके दिखा रहा हूँ आपको कि क्योंकि दस प्रश्न दिए हैं तो दस प्रश्न मैंने कर दिए। अब आपको क्या है, यहाँ पर <clears throat> इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जितने भी प्रश्न हैं यहाँ पर ये दिखा है, आपने दस में से एक प्रश्न का उत्तर सही दिया है, लिखा है ना। तो मैंने दस प्रश्न किए, दस प्रश्न में से कितने सही हैं उसका जवाब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। फिर ये लिखा है सभी प्रश्नों के सही उत्तर जानने के लिए उत्तर पुंजिका अवश्य देखें, उत्तर पुस्तिका को अवश्य देखना है। अब ये देखो उसी के नीचे आंसर की साफ साफ दिखाई दे रहा है, इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड इस पर क्लिक करेंगे, देखिए डाउनलोड होने लग गया ये, ठीक है। तो ये डाउनलोड होने लग गया है, शायद ये डाउनलोड हो गया है, देखिए ये हो गया। इस तरीके से आपको ये देखो मिल गया सारे, अब सारे आंसर आपको इसमें मिल जाएंगे। तो आप अभ्यास भी करते चलेंगे तो उसके जवाब भी आपको इसमें मिलते चलेंगे। साथ ही साथ आपको देखो, आपको यहाँ पर जिस चैप्टर से रिलेटेड ये प्रश्नावली थी उस चैप्टर से रिलेटेड आपको यहाँ वीडियोस भी मिलेंगे। ये तो पता लग गया कि अभ्यास कैसे करते चलना है। और अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए अगला है प्रक्रिया। तो हमने लिंक पे तो क्लिक कर लिया, अब हमारे पास है प्रक्रिया, प्रक्रिया पे क्लिक करेंगे, ये देखते हैं, हाँ ये काम कर गया। तो ये आपको अब YouTube के लिंक पे भेज देगा। देखो YouTube वीडियो पे लेके गया, ठीक हो गया। तो इसके बाद क्या है, इसके बाद आपका तीसरे नंबर पे देखें, अब गणित और विज्ञान के वीडियो को अगर देखना है तो तीसरे नंबर पे क्लिक करेंगे, वीडियो लाइब्रेरी यूके पे, इस पे क्लिक करेंगे। तो इस पे क्लिक करने के बाद ये हाई बोलने के लिए कह रहा है, इस पे क्लिक करें, ठीक है। यहाँ हाई पे क्लिक करें। देखो अब यहाँ पर आपको ये लिखा है नेक्स्ट, नेक्स्ट लिखा है, नेक्स्ट बटन, इस पे क्लिक करें। अब आपकी लैंग्वेज को आप चूज कर, चूज़ करने के लिए कह रहा है, हिंदी पे चूज़ करें। अब यहाँ पर आपको क्लास, जैसे मैं टेंथ क्लास करता हूँ, अब आ, ये है कक्षा दस माध्यम हिंदी। आप आज क्या करना चाहेंगे, वीडियो खोजना चाहेंगे या फिर वीडियो लाइब्रेरी को ब्राउज़ करना चाहेंगे। जैसे वीडियो लाइब्रेरी को ब्राउज़ करना चाहेंगे तो क्लिक कर दिया। अब आप क्या पढ़ना चाहेंगे, गणित या विज्ञान, जैसे गणित पे क्लिक कर दिया मैंने। अब विकल्प चुनना है कि कौन सा टॉपिक है, अब इसमें से कौन सा टॉपिक आपको चुन पसंद है। जैसे प्रायिकता है, प्रायिकता पे क्लिक करता हूँ मैं। अब प्रायिकता में किस तरह की चीज़ चाहिए आपको, कार्ड वाली चाहिए, क्लिक कर दिया। अब देखो कार्ड से संबंधित यहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगी। इस वीडियो पे क्लिक करते ही आप इसको आराम से देख सकते हैं। ये देखिए ये चालू हो गई वीडियो, ठीक है। ये पूरा वीडियो भी छोटी-छोटी है और आपको समझ में भी आ जाएगा, बिल्कुल साफ-साफ वीडियो है और हिंदी में है ये, तो आपको समझने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो ये है, तो और क्या करना चाहेंगे, वीडियो लाइब्रेरी ब्राउज करना चाहेंगे तो उस पर क्लिक करें। गणित पढ़ना चाहेंगे तो गणित पे विकल्प, अब विकल्प और कुछ चुनना चाहें तो कुछ और चुन सकते हैं, जैसे दो चर वाले रैखिक समीकरण योग चुन लिया, उसमें एक विकल्प चुने, क्या चुना, दो चरों को दर्शाना, और इसकी एक वीडियो और वीडियो भी आपको यहाँ तक को मिल जाती है। तो इस तरीके से बच्चों हमारे पास ये जो है, इस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है। आगे आपको और भी ऑप्शन दे रखे हैं, तो गणित के प्रश्नों का अभ्यास करने के लिए इस लिंक पे क्लिक करें। अब अगर गणित के प्रश्नों का अभ्यास करना है तो चौथे लिंक पे क्लिक करेंगे। जैसे मैं दिखाता हूँ कैसे करना है, ठीक है। मैथ्स के प्रश्नों का अभ्यास करना है तो, और बहुत मज़ेदार प्रश्न भी हैं, ये प्रश्न बहुत मज़ेदार हैं, देखो कैसे करेंगे। हाई पे क्लिक करें, ये क्लिक कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करें और हिंदी चूज़ कर लें। कक्षा दस है तो कक्षा दस को चूज़ करते हैं। विकल्प चुनना है, विकल्प पे क्लिक करें। अब जैसे कौन सा चैप्टर आपको करना है, तो जैसे सपोज कर लेते हैं हम, चलो प्रायिकता ही चूज़ कर लेते हैं। प्रश्नोत्तरी शुरू करना चाहते हैं, हाँ। अब ये प्रश्नोत्तरी दे रखी है, आप हर प्रश्न का उत्तर देखें क्या आ रहा है, उस पर क्लिक करें, ठीक है। वो आपको सही उत्तर भी बता देगा क्या है, सही उत्तर है या गलत उत्तर है, वो सब आपको बता देगा, ठीक है। ये सही, ये सही उत्तर दे दिया तो ये सही उत्तर बता देगा, गलत उत्तर पे गलत और सही पे सही उत्तर। तो इस तरीके से आपको दस प्रश्नावली यहाँ पर मिलेंगी, ठीक हो क्या। तो अब अगला आते हैं, ऐसे ही आगे देखें, ये रुचिकर एवं प्रेरणादायी कहानियाँ देखने के लिए इस लिंक पे क्लिक करें। तो मैंने चौथे लिंक पे क्लिक कर दिया, इसमें हाई बोलना है, इसमें हाई पे क्लिक करना है, ठीक है। अ, हिंदी को चूज़ कर लेता हूँ मैं। अब कृपया आगे बढ़ने के लिए अगला बटन क्लिक करना है। अपना आयु चुनना है, तो आप अगर चौदह वर्ष से अधिक आयु के हैं तो उस पर क्लिक कर दें, कर लिया, ठीक है। आप क्या करना चाहते हैं, कहानियाँ खोजना चाहते हैं या स्टोरी लाइब्रेरी ब्राउज करना चाहते हैं? तो कहानियाँ खोजेंगे तो आपको टाइप करना पड़ेगा, नहीं तो स्टोरी लाइब्रेरी ब्राउज करेंगे तो उस पर क्लिक करेंगे तो आपको अपने हिसाब से वो ये विकल्प देंगे। देखो विकल्प दे दिया ना, एक विकल्प चुने। अब देखो इसमें किस टाइप की कहानियाँ चाहिए, जानवरों की कहानियाँ, प्रेरक कहानियाँ, जनजातीय लोक कथा, जो चाहिए। देखो पर्यावरणीय कहानियाँ चाहिए तो उस पर क्लिक करो। अब यहाँ पर आप देखें, आपको ये देखो दे दिया, बहुत अच्छी अच्छी मज़ेदार स्टोरीज़ है यहाँ पर, सुनने में बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। सीखोगे भी, बहुत सारी चीज़ सीखोगे भी, ठीक है। जैसे एक तरह से आप टीवी ही देख रहे हो, यही सोच लो इसको, है ना, तो कहानी से सीखोगे भी। तो इस तरीके से ये तो हो गया आपका प्रेरणादायी कहानियाँ। अगला हमारे पास लिंक क्या है, अगला है India Challenge में भागीदारी करने के लिए इस लिंक पे क्लिक करें। तो क्लिक करें इस पे।
ये लेके जाएगा आपको, देखो हाई पे क्लिक करो, फिर हाई पे क्लिक करो, ठीक है। आप अपनी लैंग्वेज को चूज़ कर लो हिंदी, फिर आगे बढ़ने के लिए अगला बटन पे क्लिक करो, अपनी आयु लिखो, 10 से 13 वर्ष के हो या 14 से अधिक आयु के, इस पर क्लिक करो। किस विषय को चुनोगे इस पर क्लिक करो, विकल्प चुने। अब क्या चुनो, भारत के पर्व, भारतीय सैन्य बल, चलो भारतीय सैन्य बल, प्रमुख भारतीय व्यक्तित्व, हमारे धर्म, भारत के भूगोल, भारतीय नृत्य प्रारूप, भारत के पकवान, ये सब दे रखा है। तो जैसे हम करते हैं हमारे धर्म करते हैं, तो इसमें क्या आप प्रश्नोत्तरी शुरू करना चाहते हैं? बिल्कुल हाँ करना चाहते हैं। अब कौन सा धर्म दिवाली का त्यौहार मनाता है, ये दे रखा है आपको। आप सही उत्तर पे क्लिक करो तो बोल देगा हाँ सही है या नहीं है। महाबोधि मंदिर किस राज्य में है, तो ये गलत होगा तो गलत पे क्लिक करेगा, सही होगा तो सही पे क्लिक करेगा। इस तरीके से आप ये आगे बढ़ते जाओगे, ठीक है। तो ये है सिख धर्म के प्रमुख व्यक्ति कौन है, गुरु नानक देव जी हैं। तो आपके लिए बहुत अच्छी प्रश्नावली है हर टॉपिक पर। तो इस तरीके से बच्चों हमने इस जो ये आपके आपके टीचर ने भेजा है पूरा का पूरा लिंक, इसमें जितनी चीज़ें थी सबके बारे में मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है।